आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साक्षेयर करने वाली हूँ एक 4-in-1 प्रोड़क्ट का रिव्यू जो की है शुगर कॉस्मेटिक से और यह है इनका कॉंटोर दे फोर्स आइज एंड फेस पैलेट फिलाल मुझे यह प्रोड़क्ट जो है वह बहुत ही पसंद आया कि एक प्रोड़क्ट में आपको चार अलग अलग प्रोड़क्ट की क्वालिटीज मिलती है तो अगर आप जाना चाते हैं कि क्या है यह प्रोड़क्ट या कैसा है यह प्रोड़क्ट तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें बट उतसे पहले जरूर कर लें कि आपने वीड पॉइडियो मिस्स ना करें तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ पॉइंट क्लियर करना चाहूंगी या मैं डिस्क्लैमर देना चाहूंगी मेकप, skincare या hair care ये काफी subjective होते हैं क्योंकि हर किसी की जो चॉइस होती है वो different होती है तो आज के वीडियो में मैं जो भी आपके साथ शेयर करूंगी वो मेरा personal experience है and मेरी personal choice है तो इस बात का धिहान जरूर रखे point number two, अगर आप इस product को buy करना चाते हैं तो sugar cosmetic बहुती popular brand है जो offline, online दोनों तरीके से easily available है तो जो भी आपके लिए convenient way हो आप वहाँ से shopping कर सकते हैं तो I think मैंने सारी बाते clear कर दी हैं भी start करते हैं हमारे वीडियो को सबसे पहले बात कर लेते हैं product के price और इसकी packaging की तो यह कुछ है इस तरह की outer cardboard packaging में आता है जिस पे products related सारी details जो है वो mention किये गए है इसको जो price है वो है 1099 rupees and इसमें आपको जो product quantity मिलती है वो है 20.3 gram की and इसकी जो self life है वो है 36 month and sugar के जितने भी product है यह सभी cruelty free है यह मैं कई बार आप लोगों के साथ share कर चुकी हूँ shade की अगर मैं बात करूँ तो मेरा जो shade है वो है 01 warm wind आप अपनी skin color के according या जिस भी category में आप आती हो उसके according आप अपने लिए perfect shade जो है वो selected कर सकती है अब बारी आती है इस product की main packaging की तो यह है इसकी main packaging जो की मुझे काफी अच्छी लग रही है and products related details जो है वो inner packaging पे भी mention है make up करना बहुत ही आसाम हो जाता है क्योंकि आपको extra mirror carry नहीं करना पड़ेगा अब बारी आती है product की तो यहां पे आपको मिलता है तो छोटू से brush जिन से आप अपना blush and highlighter apply कर सकते हैं and एक छोटू सा मिलता है sponge tip applicator and brush जिससे आप अपना eyeshadow apply कर सकते हैं और product की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको चार अलग-अलग product मिलते हैं एक है आपका blush, दूसरा है आपका highlighter, तीसरा है आपका contour या bronzer and चौथा है आपका eyeshadow आइशेडव में आपको छे अलग-अलग colors मिलते हैं जिसमें सिर्फ एक color ऐसा है जो कि matte है बाकी ये पांचो ही shimmery या shiny है but don't worry इस shade को भी and इस shade को भी जो blush and contour है आप उसे भी as a transition shade use कर सकती है easily तो ये है वो 4-in-1 product जो कि आपको 1100 रुबे में मिलते हैं and आप समझ सकती है कि आपके पैसे जुन है वो कितने save होने वाले हैं सबसे पहले मैं इनका swatch आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूं तो ये है contour actually ये camera पे इतना पता ही नी चलेगा बहुत light है and ये है आपका highlighter ये पता चलेगा and blush बहुत ही soft pink color है blush का and eye shadow तो बहुत अच्छे से पता चलेगे इनको आपको बहुत हलका swatch करने की जरूरत है क्योंकि eye shadow दुम buttery दुम creamy है and blending में आपको कोई भी problem नहीं आने वाली है कोई साभी shade आप स्वाच कर लो सारे ही shade जो है आपको बहुत पसंदाएंगे फिलाल मुझे eye shadow जितने especially shimmery shade है वो बहुत ही अच्छे लगे क्योंकि यह बहुत आसानी से glide हो रहे है and बहुत ही pigmented colors है तो फिलाल मैंने इनके swatch जो है वो आप लोगों के साथ share कर दिये हैं अब बारी आती है इनके application की सबसे पहले मैं इनका application आप लोगों के साथ share करती हूं उसके बाद मैं इसका जो review है वो आप लोगों के साथ share करूं तो base makeup मेरा done है अब बारी है eye shadow की तो उसके लिए मैं use कर रही हूं sugar cosmetic का contour de force eyes and face palette जिसमें मेरा shade है zero one warm win and यह है इसके shade जो की fair skin tone के लिए perfect है तो सबसे पहले मैं I think यह shade यूज़ करूंगी क्योंकि इस eye shadow में सिर्फ यही इकलाउता shade है जो की matte है वैसे eye shadow की बात करूं तो बहुत ही creamy है मतलब बहुत अच्छे से blend हो रहा है और pink भी बहुत अच्छे से हो रहा है नेक्स्ट मैं यूज़ करूंगी यह shade एंड इसे पिक करने के लिए मैं यूज़ कर रहे हूं sponge tip applicator क्योंकि जो जो सिम्री या shiny shade होते हैं वो sponge tip applicator से बहुत अच्छे से पिक एंड अपलाई होते हैं एंड यह applicator इस palette के साथ free आया है सूपर pigmented eyeshadow सारे ही shade अब हम इसे भी थोड़ा सा blend कर लेए तो सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ यह contour या bronzer shade next है blush जो की बहुत ही soft pink है then last में है highlighter बीना highlighter के तो हमारा make up complete होई नहीं सकता तो आपने इस face and eye palette से related सारी details जो है वो चेक कर ली है चाहे इसका hand swatch या इसका eye swatch या जो भी इसकी details है आपने सब कुछ देख ली है अब बढ़ते हैं हमारे review की तरफ सबसे पहले बात कर लेते हैं minus point की honestly बोलू मुझे इसमें कोई भी minus point नहीं दिखा है क्योंकि चाहे आप इसकी packaging की बात करें प्राइस की बात करें या product quality की बात करें सब कुछ even है तो इसमें कोई भी minus point नहीं है फिलाल मुझे ऐसा कोई भी minus point नहीं दिखा है अब बढ़ते हैं हमारे plus point की तरह plus point की अगर मैं बात करों तो सबसे पहला जो इसका plus point है वो ये है कि इसकी packaging मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई है जिसमें आपको चार product के साथ साथ एक full size mirror भी मिलता है जिसके साथ आपको extra mirror carry करने की बिल्कुल भी जलूरत नहीं है second point ये है कि एक product से ही आपका चार अलग-अलग product का काम हो जाता है तो आपको चार अलग-अलग product बाई करने की जलूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी हाइलाइटर ब्लश या आई शेडो सभी की जो quality है वो एवन है specially जो इसमें आई शेडो में सिमरी शेड हैं वो तो आपको बहुत ही पसंद आने वाले हैं क्योंकि बिल्कुल बटर की तरह क्रीमी है वो और easily blend होते हैं उन्हें अपलाई करने का सबसे अच्छा तरीका है या तो आप अपनी finger का यूज करें या फिर इस palette के साथ जो sponge tip applicator आता है आप इन्हें यूज करें जिससे कि आप easily अपना जो eye look है उसे create कर सकती हैं और उसमें 6 अलग-अलग shade मिलते हैं 5 सिमरी हैं 1 matte है तो आप different different eye look भी create कर सकती है नेक्स अगर मैं plus point की बात करूं तो next plus point यह है इसमें बिल्कुल भी fallout नहीं होता है actually fallout depend करता है आपके product pick करने के तरीके पे अगर आप हलका सा dust off कर देती हैं तो बिल्कुल भी fallout नहीं होगा and shade बहुत अच्छा है और सबसे ची बात यह है कि यह palette जो है face and eye palette यह आपके shade के according available है मतलब अगर आप fair हैं तो मैं recommend करूंगी क आप 01 shade try करें क्योंकि इसका जो blush है वो baby pink blush है या बहुत ही soft pink है जो की fair skin पे ही अच्छा लगता है अगर आप medium है या थोड़ा सा dark है तो आप इसमें other shade जो available है उन्हें try out कर सकते हैं final word की अगर मैं बात करूं या मेरी बात करूं तो फिला मुझे तो भाई यह product बहुत ही जिसके वजह से मुझे बहुत जादा makeup product कहरी ना करना पड़े मुझे वह सारे ही product बहुत अच्छे लगते हैं तो इसमें क्या है इसमें आपको चार product के benefit मिलते हैं आपका blush contour या bronzer आपका highlighter और आपका eyeshadow palette तो आप समझ सकती है कि यह कितना money and space saving है तो फिलाहल अगर अभी तक आपने try out नहीं किया है तो definitely try out करिएगा आपको यह palette जो है वह बहुत ही पसंदाएगा तिराल मुझे शुगर का यह idea भी बहुत अच्छा लगा एक palette बाई करो चार अलग अलग करने की ज़वरत बिल्कुल भी नहीं क्योंकि real life में या in person हम इतने साथे colors के साथ बिल्कुल कोई एक हमारे लिए perfect होता है तो उसके लिए यह palette जो है वो perfect है especially beginners के लिए या आप bridal kit बना रही है beginner makeup kit बना रही है तो उसके लिए यह palette perfect है तो यह था मेरा आज का वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया sugar K contour the force face and eye palette का review साथी साथ मुझे यह product कैसा लगा व जज करती है मतलब चाहे price point हो packaging हो या quality हो तो आपके according यह product सही है या नहीं comment करके जरूर बताइएगा video अच्छा लगा हो किसे like और share करना बिल्गुल भी ना भूले चैनल पर पहली बार आए तो please subscribe जरूर करिएगा subscribe के साथ साथ bell icon को भी hit कर लें जिससे आपको मेरे videos के notification time से मिल जाए और आप मेरे कोई भी video मिस ना करें मैं मिलती हूँ आपसे next video में तब तक के लिए be happy and take care bye